एन आर कॉम्पिटिटिव क्लासेस में मैं हेमंत कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ प्रतिशत के महत्वपूर्ण सवाल। देखो, मैं जितने भी वीडियो बनाता हूँ उसमें कॉन्सेप्ट कंप्लीट होता है। इसमें भी एक नया कॉन्सेप्ट है, जैसे आपने देखा होगा कि कुछ क्वेश्चन रहते हैं जिनमें कुछ लड़के एक खेल खेलते हैं, कुछ लड़के दूसरा खेल खेलते हैं, कुछ उसको पसंद करते हैं, कुछ उसको पसंद नहीं करते हैं। तो इस तरीके, जैसे आपने देखा होगा, कुछ चावल पसंद करते हैं, कुछ रोटी, कुछ दोनों पसंद करते हैं, कुछ कोई नहीं। तो इस तरीके के क्वेश्चन रहते हैं। अब उनको देखो हल कैसे करते हैं तो हम समझते हैं। पहले प्रश्न पढ़ो, क्या लिखा हुआ है। एक छात्रावास में 800 लड़के रहते हैं, पिचहत्तर प्रतिशत लड़के हॉकी तथा 50 प्रतिशत लड़के फुटबॉल खेलते हैं। यदि प्रत्येक लड़का हॉकी अथवा फुटबॉल अथवा दोनों अवश्य खेलता हो तो कितने लड़के दोनों खेल खेलते हैं? ठीक है, अब देखो, हमें इसके लिए छोटा सा फॉर्मूला याद रखना है। हल करते हैं। ठीक है, देखो फॉर्मूला क्या होता है, कुल संख्या। फॉर्मूला आप लिखा करो और बोला करो, अभी आप बोलना शुरू कर दो। कुल संख्या बराबर पहला आइटम प्लस दूसरा आइटम माइनस दोनों आइटम। ठीक है, इसमें से हमें जो जो वैल्यू दी रहेगी उसको पुट कर देंगे। देखो एक और फॉर्मूला रहता है इसी पर आधारित, कुल संख्या बराबर पहला आइटम प्लस दूसरा आइटम माइनस दोनों आइटम प्लस कोई नहीं आइटम। ठीक है, अब देखो कुल संख्या कितनी होती है, सौ परसेंट। पहला आइटम कितना था, पिचहत्तर परसेंट लड़के हॉकी खेल रहे थे। दूसरा आइटम कितना था, पचास परसेंट। यदि प्रत्येक लड़का हॉकी अथवा फुटबॉल अथवा दोनों अवश्य खेलता हो तो कितने लड़के दोनों खेल खेलते हैं, मतलब हमें ज्ञात क्या करना है, दोनों आइटम। ठीक है, अब ये कितना हो गया, सौ परसेंट बराबर ये कितना हो गया, एक सौ पच्चीस परसेंट माइनस दोनों। अब माइनस की संख्या इधर जाएगी तो प्लस में हो जाएगी, तो दोनों बराबर क्या हो गया, एक सौ पच्चीस परसेंट माइनस सौ परसेंट बराबर पच्चीस परसेंट दोनों खेल खेलते हैं। अब कुल संख्या कितनी थी हमारे पास, 800, तो 800 का 25 परसेंट निकाल दी हमने, पच्चीस अट्ठे दो सौ, मतलब 200 लड़के दोनों खेल खेलते हैं। क्लियर है? ठीक है।
अगला सवाल देखो, क्या लिखा हुआ है, एक कार्यालय में सत्तर प्रतिशत कर्मचारी चाय तथा चालीस प्रतिशत कॉफ़ी पीते हैं। यदि इनमें से प्रत्येक कर्मचारी कोई न कोई एक पेय अथवा दोनों पेय लेता हो तथा पच्चीस कर्मचारी दोनों पेय लेते हों तो कार्यालय में कुल कितने कर्मचारी हैं? ठीक है, अब देखो हल करते हैं कि कुल संख्या कितनी होती है, सौ परसेंट। कुल संख्या बराबर पहला आइटम कितना है, सत्तर परसेंट, प्लस दूसरा आइटम कितना है, चालीस परसेंट, माइनस दोनों कितना दे रखा है, देखो दोनों पच्चीस। ठीक है, अब ये कितना हो गया, सौ परसेंट बराबर सत्तर और चालीस, एक सौ दस परसेंट माइनस पच्चीस। ठीक है, अब देखो पच्चीस उधर चला जाएगा तो प्लस का हो जाएगा और एक सौ दस में से सौ जाएँगे तो दस परसेंट, मतलब दस परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, पच्चीस। अगर हम इसके पीछे एक जीरो लगा दी तो इधर भी एक जीरो लग जाएगी, मतलब सौ परसेंट कितना हो जाएगा, ढाई सौ। तो उसने ये पूछा है कि कार्यालय में कुल कितने कर्मचारी हैं, तो कितने कर्मचारी हैं, ढाई सौ। ठीक है दोस्तों, जितने भी मैं वीडियो बनाता हूँ आप आराम से देखा करो, आपको प्रॉपर समझ में आएगा और आपके टॉपिक भी कंप्लीट होते जाएँगे। ठीक है ना। अगला सवाल देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, एक पार्टी में अड़सठ प्रतिशत लोगों ने कॉफ़ी, बासठ प्रतिशत लोगों ने चाय पी, जबकि पच्चीस प्रतिशत लोगों ने कोई पेय नहीं लिया। यदि कॉफ़ी और चाय दोनों पीने वालों की कुल संख्या 550 हो तो पार्टी में कुल कितने लोगों ने भाग लिया? देखो हल करते हैं। मैंने आपको फॉर्मूला पढ़ाया था कि कुल संख्या बराबर क्या होता है, पहला आइटम प्लस दूसरा आइटम माइनस दोनों आइटम प्लस कोई नहीं आइटम। ठीक है, अब हमने शॉर्ट रूप में लिख दिया है ना। कुल संख्या कितना होती है, सौ परसेंट। पहला आइटम कितना था, अड़सठ परसेंट, प्लस दूसरा आइटम कितना था, बासठ परसेंट, और दोनों पीने वालों की संख्या कितनी थी, माइनस पाँच सौ पचास, और कोई नहीं की कितनी थी, देखो कोई नहीं पच्चीस परसेंट। ठीक है, वैल्यू अच्छे से पुट करना है, ध्यान से समझो। सौ परसेंट बराबर ये कितना हो गया, अड़सठ और बासठ मतलब एक सौ तीस और पच्चीस, एक सौ पचपन परसेंट, एक सौ पचपन परसेंट माइनस पाँच सौ पचास, माइनस का पाँच सौ पचास इधर जाएगा तो धनात्मक हो जाएगा और एक सौ पचपन माइनस सौ परसेंट। ठीक है, एक सौ पचपन में से सौ जाएँगे तो पचपन परसेंट बच जाएगा, तो पाँच सौ पचास बराबर पचपन परसेंट। ठीक है, पचपन से काट दिया ये दस बार में, तो एक परसेंट कितना आ गया, दस। ठीक है, मतलब एक के पीछे अगर हम दो जीरो लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट बराबर इधर भी कितनी लग जाएँगी, दो जीरो, तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार। मतलब पार्टी में कुल कितने लोग थे, एक हज़ार। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, एक परिवार में साठ प्रतिशत व्यक्ति चावल पसंद करते हैं जबकि पचास प्रतिशत व्यक्ति रोटी पसंद करते हैं। यदि बीस प्रतिशत व्यक्ति दोनों चीज़ें पसंद करते हैं तो उन लोगों का प्रतिशत क्या होगा जो न तो चावल पसंद करते हैं और न रोटी। ठीक है, देखो कुल संख्या कितनी होती है, हल करते हैं हम कि कुल संख्या कितनी होती है, सौ परसेंट। कुल संख्या बराबर पहला आइटम साठ परसेंट प्लस दूसरा आइटम पचास परसेंट माइनस दोनों बीस परसेंट प्लस कोई नहीं, कोई नहीं हमें ज्ञात करना है तो वो ना तो चावल पसंद करते ना रोटी। ठीक है, ये कितना हो गया सौ परसेंट बराबर ये कितना हो गया साठ पचास एक सौ दस, एक सौ दस में से बीस गए तो नब्बे परसेंट प्लस कोई नहीं। ठीक है, सौ में से नब्बे गए तो दस परसेंट बराबर कोई नहीं, मतलब दस परसेंट लोग ना तो चावल पसंद करते हैं और ना रोटी। ठीक है ना, क्लियर। अगला प्रश्न देखो क्या लिखा हुआ है। देखो वो टाइप कंप्लीट हो गया, अब अगले प्रश्न करते हैं, प्रतिशत से ही संबंधित है। समझो, किसी वस्तु के मूल्य में आर प्रतिशत की वृद्धि की गई, किसी वस्तु के मूल्य में आर प्रतिशत की वृद्धि की गई, बाद में बढ़े हुए मूल्य में आर प्रतिशत की कमी की गई। यदि वस्तु का अंतिम मूल्य एक रुपये हो तो आरंभ का मूल्य क्या था। ठीक है, इसके विकल्प क्या है, पहला है एक रुपये, दूसरा है one minus R square upon hundred रुपये, तीसरा है अंडर रूट के अंदर one minus R square upon hundred रुपये, चौथा है दस हज़ार बटे दस हज़ार माइनस आर स्क्वायर। ठीक है, अब देखो इसको हल करते हैं हम। देखो उसने क्या पूछा है, आरंभ का मूल्य। अब हमने आरंभ का मूल्य x मान लिया। ठीक है, अब आर परसेंट की वृद्धि कर दी, मतलब इस तरीके से होती है सौ plus R upon hundred percent. ठीक है, अब इतना बढ़ गया, अब बाद में बढ़े हुए मूल्य में आर परसेंट की कमी कर दी, मतलब कितना हो गया सौ माइनस are बटे हंड्रेड बराबर कितना हो गया वो अंतिम मूल्य एक। ठीक है, अब देखो ये x into ये लिखा हुआ है a plus B और ये लिखा हुआ है a minus B, मतलब क्या हो जाएगा A square minus B square. ठीक है, बटे सौ का सौ से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा दस हजार बराबर एक। ठीक है, x बराबर इस एक में दस हजार का गुणा होगा तो कितना होगा दस हजार बटे सौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा दस हजार Minus are square. तो देखो रुपए चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। क्लियर है? ठीक है, ध्यान से समझा करो, बस आपको कोई समस्या नहीं रहेगी। अगला प्रश्न देखो क्या लिखा हुआ है, गोपाल अपनी मासिक आय का तीस प्रतिशत भोजन पर खर्च करता है, शेष का चालीस प्रतिशत परिवहन पर खर्च करता है, इसके बाद शेष का पचास प्रतिशत बचाता है। यदि उसकी मासिक आय अठारह हजार चार सौ रुपये हो तो वह प्रतिमाह कितने रुपए बचाता है। देखो हल करते हैं, उसकी मासिक आय कितनी थी? अठारह हजार चार सौ। देखो अठारह हजार चार सौ, इसका उसने तीस परसेंट भोजन पे खर्च कर दिया। उसकी बचत की बात की है तो जब उसने तीस परसेंट खर्च कर दिया तो कितना बचाया है? सत्तर बटे सौ। ठीक है, इतना खर्च हो गया। अब उसने बोला है शेष का मतलब अब इतना तो बच गया है, अब इसमें से शेष का चालीस परसेंट परिवहन पे खर्च करता है, मतलब बचेगा कितना? साठ बटे सौ। ठीक है, इसके बाद शेष का पचास परसेंट बचाता है, ठीक है, मतलब पचास बटे सौ। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो काट दी, एक जीरो दो जीरो से दो जीरो काट दी, पचास एकम पचास, पचास दूना सौ, दो तीन छः, वन एट्टी फोर इंटू सात इक्कीस, ट्वेंटी वन। इसका गुणा कर देते हैं हम कि एक सौ चौरासी एकम एक सौ चौरासी, चार दूना आठ और आठ दूना सोलह की छः हासिल की, दो एकम दो और एक तीन, चार आठ और आठ सोलह की छः हासिल की एक, छः एक सात एक आठ, तो थ्री एट सिक्स फोर हमारा क्या आंसर होगा। वह प्रतिमाह कितने रुपए बचाता है? तो तीन हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये। क्लियर है? ठीक है, देखो उसने मासिक आय दी थी तो हमने यहाँ से चालू कर दिया। अगर मासिक आय पूछता तो मासिक आय को क्या मान लेते? एक्स, उसकी बचत दे रही थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखो क्या लिखा हुआ है, नारायण अपने मासिक वेतन का तीस प्रतिशत शिक्षा पर व्यय करता है, तीस प्रतिशत शिक्षा पर व्यय करता है, शेष का पचास प्रतिशत वह भोजन तथा परिवहन पर व्यय करता है। इसके बाद शेष में से एक हजार रुपये मकान का किराया देता है। अंत में उसके पास अठारह सौ रुपये बचते हैं। नारायण का मासिक वेतन ज्ञात कीजिए। देखो अब हमें नारायण का मासिक वेतन ज्ञात करना है, तो नारायण का मासिक वेतन मान लिया हमने एक्स। अब तीस परसेंट वो शिक्षा पर व्यय करता है, देखो यहाँ पर उसके पास क्या बचत दे रखी थी, तो अब हम देखते हैं कि तीस परसेंट शिक्षा पर व्यय कर दिया तो बचाया कितना? सत्तर बटे सौ। ठीक है, आगे पचास परसेंट भोजन तथा परिवहन पर व्यय कर दिया, मतलब बचाया कितना, पचास बटे सौ। ठीक है, अब इसके बाद इसमें से एक हज़ार रुपये मकान का किराया दिया, मतलब इसमें से एक हज़ार रुपये क्या दे दिया, मकान का किराया। तब उसके पास कितने रुपए बचे, अठारह सौ। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, अब देखो एक जीरो दो जीरो से दो जीरो कट गए, ठीक है, पाँच से कट गया है बीस बार में, तो कितना हो गया सात एक्स बटे बीस बराबर माइनस का एक हज़ार अठारह सौ में जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस सौ, सात चौक अट्ठाईस सौ। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा चार सौ इंटू बीस बराबर आठ हज़ार रुपये। तो नारायण का मासिक वेतन कितना था, आठ हज़ार रुपये। क्लियर? ठीक है, देखो अगला प्रश्न क्या लिखा हुआ है, नीलम अपनी कुल आय का बीस प्रतिशत मकान के किराए पर तथा शेष का सत्तर प्रतिशत घरेलू मदों पर खर्च करती है। यदि वह छत्तीस सौ रुपये की बचत करती है तो उसकी कुल आय कितनी है। ठीक है, हल करते हैं हम कि देखो कुल आय हमने मान ली एक्स, अब बीस परसेंट मकान के किराए पर, मतलब बचाया कितना यहाँ पर क्या दे रखा है, देखो उसने बचत दे रखी है, ठीक है, तो हम बचत ही लेंगे, बीस परसेंट खर्च कर दिया मतलब कितना बचा अस्सी, ठीक है, शेष का सत्तर परसेंट घरेलू मदों पर खर्च कर दिया मतलब कितना बचाया तीस, ठीक है, बराबर वो कितने रुपए बचाती है छत्तीस सौ। एक जीरो दो जीरो से दो जीरो कट गई, तीन से काट दिया बारह बार में, ठीक है, आठ से काट दिया कि पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, मतलब एक सौ पचास बार में, तो x बराबर एक सौ पचास इंटू सौ मतलब पंद्रह हजार रुपये। ठीक है, क्लियर है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, वीडियो भी बहुत सरल है। इसमें दो टाइप हमने कंप्लीट कर लिए कि एक तो पसंद और नापसंद पर, दूसरा आय व्यय पर। ठीक है दोस्तों, आप ध्यान से वीडियो देखा करो। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर किया करो, दोस्तों तक शेयर किया करो, इससे हमारा भी पढ़ाने में मनोबल बढ़ेगा, हम आपको अच्छे अच्छे वीडियो बना के भेजते रहेंगे। धन्यवाद।